एक एक मैच वो जीत के साथ उनका खाता खुला था, उसके बाद बैक टू बैक जितने भी मैचेस हुए हैं पिछले, वहां पर भी कुछ खास कमाल करके दिखा नहीं पाई है।
और और अंकिता वो जो मैच था वो भी उसमें विराट का वाइटल रोल था।
हाँ
विराट ने 77 बनाए थे उस मुकाबले में, पंजाब के साथ मैच जीता था, उसमें दिनेश कार्तिक ने आकर कैमियो नहीं खेली थी, अच्छी नॉक खेली थी और जीत गए थे मुकाबला।
बिल्कुल, पंजाब के साथ।
लेकिन आज दोस्तों मैं अगर देखूं तो मोहम्मद सिराज, भाई किस काम के सिराज, चार में पैंतीस दे दिया आपने और एक विकेट लिया बस आपने। और यश दयाल, यश दयाल चार में सैंतीस और एक विकेट।
I think I think इनकी तारीफ ज्यादा हो गई है कि श्रीलंका। हम्म
अब देखिए आप इस तरीके से मैच कैसे जीतोगे यार, आपने 183 आपने डिफेंड करने थे और यहां तो आसानी के साथ जीत गए संजू सैमसन और बटलर की धमाकेदार पारी आई और बटलर ने दिखाया है कि भाई मैं आसानी से बैट रन बना सकता हूं, यहां पर तो छक्का मार के मैच फिनिश कर रहे हैं वो।
हम्म बिल्कुल। और देखिए आप ये देखिए मोनू की जायसवाल आउट हो जाते हैं, रीस टॉपली ने उनका विकेट लिया, उसके बाद ये लग रहा था कि शायद मोमेंटम जो है वो तो पूरी तरीके से चेंज हो गया था, यहाँ पर आरसीबी के ही तरफ ही सारी चीजें आ गई थी।
हम्म
फिर उसके बाद विकेट्स नहीं गिर रहे थे, हमने देखा था कि 121 या 120 की पार्टनरशिप जब हुई उसके बाद भी विकेट नहीं गिरे, तो ये चीज दर्शाती है कि इनका मिडिल ऑर्डर कितना ताकतवर है। हमें लगा कि चलिए पहला विकेट गिरा तो शायद यहाँ पर थोड़ी सी बैकफुट पर नजर आएगी आरसी, माफ कीजिएगा आरआर की टीम, लेकिन क्या कमाल की बल्लेबाजी हुई है।
आर आर
जॉस बटलर ने वो जोश दिखाया। इसके अलावा रियान पराग का बल्ला नहीं चला, कोई बात नहीं, टीम आपकी जीत चुकी है। रियान पराग हर एक मैच में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, लेकिन सवाल उठ रहे हैं यहाँ पर आरसीबी की, आरसीबी की बल्लेबाजी पर भी सवाल उठ रहे हैं, आरसीबी की गेंदबाजी पर भी सवाल उठेंगे, क्योंकि आपके लूपहोल्स इतने सारे हैं ना कि आपकी कमियां इतनी सारी हैं आपकी, चाहे वो गेंदबाजी को लेकर बात की जाए या फिर यहाँ पर बल्लेबाजी की को लेकर मोनू बात की जाए, कब चलेगा मैक्सवेल का बल्ला? हम दुआएं कर रहे हैं और शायद फैंस भी ये कहते हुए थक चुके हैं। और अब क्या लग रहा है आपको कि मैक्सवेल का बल्ला चलेगा या फिर आरसीबी एक बार फिर से?
यार इनके पांच मैच हो गए, रन तो बताइए कितने इनके, पच्चीस रन है पांच मैचों में, बताइए पच्चीस तीस रन है, बताइए तो कैसे आप जिताओगे इस टीम को। और दूसरी चीज ये है कि भाई एक तरफ तो लगातार चौथी जीत हासिल हुई है आरआर को, आरआर ने बताया कि भाई टी ट्वेंटी कैसे खेला जाता है, उनसे सीखिए आप।
हम्म
और दूसरी तरफ ये बेंगलोर की टीम जो है ना, ये तो बिल्कुल फीकी नजर आ रही मुझे, मुझे नहीं लग रहा कि बेंगलोर टॉप फोर में जाएगी टू बी ऑनेस्ट, इस खेल के साथ और इस बॉलिंग के साथ। भाई बॉलिंग में आपके में नहीं है वो स्पार्क, वो नहीं है वो आग जो होनी चाहिए।
बिल्कुल
बाकी टीमों में देखें तो वहां पर हमें दिखता है कि यार उनके पास कुछ तो होगा, लेकिन आपके पास तो कुछ भी नहीं है। यहां पे तो आपकी बॉलिंग तो वो वाली लाइन आती है कि हे प्रभु, हे जगन्नाथ, हे हरिराम।
यार आप छोड़ो गेंदबाजी, मोनू मोनू आप बॉलिंग छोड़िए, इनकी बल्लेबाजी पर ध्यान दीजिए।
जी
kgf कह जाते हैं जिसमें से सिर्फ के जो है वो चमक रहा है, यानी कि विराट कोहली के बल्ले से अच्छे खासे रन आ रहे हैं। और लोग इसे स्लो पारी कहेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से स्लो पारी नहीं है यार। आप अकेला बल्लेबाज अगर क्रीज पर नहीं रहेगा तो आप तो ऑल आउट हो जाओगे साठ रन पर। तो ये सारी चीजें होती है।
बिल्कुल।
विराट कोहली की पारी को लेकर स्लो बताया जा रहा है मोनू, लेकिन यहाँ पर बड़े नाम है लेकिन कुछ काम के नहीं है। मैक्सवेल जो कि लंबे लंबे छक्के लगाने के लिए जाने जाते हैं, मैक्सवेल हम कहते हैं ना कि पावर हिटर है इनके टीम के। फैफ डुप्लेसिस जो है वो पार्टनरशिप आप बिल्ड हो रही थी, लेकिन शायद खराब शॉट की वजह से वो आउट हो गए। इसके बाद नंबर आ नंबर आता है यहाँ पर रजत पाटीदार का। रजत पाटीदार को आखिर क्यों मौका मिला, मिल रहा है बार बार? हम कह रहे हैं कि नंबर तीन नंबर चार पर बल्लेबाजी करते हैं वो। कैमरन ग्रीन
इनकी मजबूरी है अंकिता, इनकी मजबूरी अंकिता ये खिलाड़ी खिलाने।
इनकी मजबूरी है।
और आपने बड़ा अच्छा सवाल उठाया, मैं दोस्तों आप देखिए 183 बनाए हैं आरसीबी ने। अब आरसीबी ने 183 बनाए हैं, उसमें से 113 रन किसके हैं? विराट कोहली के। 11 रन अगर एक्स्ट्रा भी इनमें ऐड कर दें तो कितने बचते हैं? वही 60 रन बचते हैं पूरी टीम के। भाई 60 रन एक टीम बनाती है पूरी और एक तरफ विराट अकेले बनाते हैं। फिर कहते हैं कि यार विराट ने ना ऐसा किया। भाई बाकियों का परफॉर्मेंस तो देखिए आप, आपने मैक्सवेल का परफॉर्मेंस देखा, एक बनाया भाई साहब ने तीन गेंदों पर और अब तक डबल डिजिट इन्होंने शायद क्रॉस भी नहीं किया है। तो मैक्सी साहब कुछ तो कुछ कीजिए आप। और इसके अलावा अगर आप देखें सौरभ चौहान ने नौ बनाए सिर्फ और कैमरन ग्रीन ने सिर्फ पांच रन का योगदान दिया है। तो कहीं ना कहीं आपको ये मानना पड़ेगा, एक तो आपकी बैटिंग जी हम्म हम्म
सारी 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 जो टीम है ना वो विराट पर टिकी हुई है, सबकी निगाहें विराट पर रहती है। बाकी के बल्लेबाज जब खराब प्रदर्शन करते हैं तो सवाल नहीं उठते, लेकिन अगर स्लो पारी आ जाती विराट के बल्ले से तो चलिए स्लो पारी आई उनके बल्ले से मोनू, लेकिन अगर यही विराट कोहली जीरो पर आउट हो जाते तो क्या ये साठ रन बना पाते?
बिल्कुल। और और एक चीज और है ना अंकिता, आपने नोटिस किया होगा पहला विकेट कितने पे गिरा है? 125 पर गिरा है। आपने कैपिटलाइज ही नहीं कर पाए आप स्कोर को।
बिल्कुल बिल्कुल।
125 पे सिर्फ आपने 14 ओवर में 125 बना लिए हैं। लास्ट के छह ओवर में आपने क्या बनाया है वो भी दिखता ही है साफ इनका। और लेकिन अब ठीक है भाई, अंकिता ने और मैंने क्रिटिसाइज कर लिया आरसीबी को, लेकिन अब थोड़ा सा तारीफ करते हैं आरआर की। भाई इस टीम के बारे में क्या कहोगे यार, लगातार चौथी जीत आई है, आ, मानना पड़ेगा ये, ये टीम तो पक्का टॉप फोर में है।
हम्म बिल्कुल यार, अच्छी फॉर्म में ये टीम पक्का टॉप फोर में है और वो जज्बा भी नजर आया मोनू।
हम्म
हर एक बैट्समैन ने अपना योगदान दिया।
हम्म
रियान पराग नहीं चले तो आज जॉस बटलर ने अपना दमखम दिखाया।
हम्म
पार्टनरशिप कैसे बिल्ड होती है आरआर से आप सीखिए। हमने देखा था कि जायसवाल उस फॉर्म में नजर नहीं आए थे, आज जीरो पर आउट हो गए वो, लेकिन पार्टनरशिप इनकी इतनी अच्छी होती है ना कि रन्स इतने अच्छे बना देते हैं। हमने कहा कि चलिए विराट कोहली की स्लो पारी आई थी लेकिन उनका साथ देने वाला कोई बल्लेबाज नहीं मिला, शायद वो इसीलिए रन्स जो है ना इनके लिए 20 या 25 रन्स कम हो जाते हैं।
बिल्कुल हम्म हम्म
लेकिन जब बात आती है यहाँ पर Rajasthan Royals की, तो रॉयल्स की वो बल्लेबाजी आज नजर आई है और क्या गजब की बल्लेबाजी हुई है, चाहे वो जॉस बटलर की बल्लेबाजी आप देख लीजिए या फिर संजू सैमसन की बल्लेबाजी देख लीजिए। कप्तानी पारी यही होती है, आप कप्तानी पारी, कप्तान जब अच्छे रन्स बनाते हैं ना तो फैंस भी खुश होते हैं और टीम भी एक अच्छे मुकाम तक पहुंचती है। आ, ये टीम इतनी बैलेंस नजर आ रही है ना कि सामने कोई भी टीम आ जाए, चारों खाने चित, चारों खाने चित।
हम्म ढेर हो जाएगी, ढेर हो जाएगी, चारों खाने चित हो जाएगी। और आज देखा भी हमने भाई आर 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 तो सुपर हिट, आरसीबी की बॉलिंग चारों खाने चित, वही हमने आज देखने को मिला। अब यूजी चाहल इनकी बॉलिंग में बड़े अच्छे हैं, ये तो बार बार कह रहे हैं कि भाई हमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की टीम में ले लीजिए, क्योंकि मैं तो हर विकेट, हर मैच में विकेट निकाल के देता हूं, कभी तीन कभी दो, कभी तीन कभी दो।
हम्म
तो और नांद्रे बर्गर ने भी अच्छी बॉलिंग की, इन, इनके पास है वो बॉलिंग जो होनी चाहिए, इनके पास अच्छा टेम्पलेट है।
हम्म हम्म
नांद्रे बर्गर हैं, ट्रेंट बोल्ट, दोनों ऐसे खूंखार गेंदबाज हैं जो आते ही कहकर विकेट आउट कर देते हैं। अब संजू सैमसन इनके लिए सबसे बड़ा पॉजिटिव है आज का, वैसे देखा जाए कि सिक्सटी नाइन बनाए फोर्टी टू बॉल्स में, इनकी ये इनिंग है और साथ में इनका जो साथ दिया है वो बटलर ने दिया। हम कह रहे थे बटलर के तो रन ही नहीं आ रहे इस सीज़न में, बटलर को क्या हो गया?
और लाइव लाइव से पहले हम प्री मैच अप कर रहे थे मोनू, वहाँ पर आपने बातचीत की थी कि आज बटलर का बल्ला चलेगा।
हाँ हाँ हम्म बिल्कुल, और चला भी आज तो इनको बड़ा शूट करता है ये मैदान। वैसे देखा जाए, हम कह रहे थे कि बटलर का जोश दिख नहीं रहा है, लेकिन अब दिखा, हंड्रेड के साथ दिखा है। बॉस उन्होंने हंड्रेड बनाया। आज हम कह रहे थे कि आईपीएल में ना, आईपीएल 2024 का स्टार्ट तो हो गया, मैचेस भी तकरीबन उन्नीसवां मैच था ये, भाई हंड्रेड किसी का नहीं आया। आज लीजिए दो हंड्रेड आए आपके, एक विराट का आया और एक बटलर का आया।
देखिए एक ने निराश किया, मतलब निराश तो नहीं कहूँगी लेकिन टीम को निराश किया है।
टीम ने निराश किया ना यार, वो खिलाड़ी से तो बड़ी आस लगाई जाती है हर बार।
हाँ टीम ने निराश किया बिल्कुल।
हम्म
देखिए यहाँ पर एक हंड्रेड आया जो कि फैंस के चेहरे पे मुस्कान तो आई है मोनू, लेकिन जब आंकड़े निकाले जाएँगे, जब आपके रिकॉर्ड्स निकाले जाएँगे तो वो दुख वाली कहानी निकलकर सामने आएगी कि 16 साल से सीजन में कभी ट्रॉफी नहीं जीत पाई है और सत्रहवें सीजन में वो कयास लगाया जा रहा था कि पहली जीत जब आई है वो लग रहा था कि शायद ट्रॉफी की ओर कदम बढ़ा रहे हैं, लेकिन ऐसे तरीके से मैच खेलेंगे तो फिर तो आपने जैसे कहा कि टॉप फोर पे भी नहीं जाने वाली है और जल्दी ये टीम जो है वो निकल भी जाएगी बाहर। तो यहाँ पर बल्लेबाजी हर एक बल्ले से निकलनी चाहिए। मैक्सवेल जो कि डबल डिजिट भी नहीं क्रॉस कर पा रहे हैं, लड्डू खाकर पहले मैच में गए और इस मैच में खाता खोल के गए।
चलिए यार, बहुत कुछ जैसे अंकिता ने कहा कि कुछ खिलाड़ी ने अपसेट किया है और कुछ खिलाड़ी ने अच्छा खेल भी दिखाया। भाई एक खिलाड़ी ऐसा भी था आज जिन्होंने मैच भी भले ही ना जीता हो लेकिन दिल जरूर जीता है।
हम्म
तो हमारा एक खास सेगमेंट है Okinawa effective player of the match कौन है आज, उस पर एक नजर डालते हैं। भाई ओकिनावा की स्कूटी तो कॉस्ट इफेक्टिव है ही है, तो effective player of the match कौन है वो आपको दिखाने की कोशिश करते हैं।
हम्म
ये है आज के Okinawa effective player of the match, one and only one mister Virat Kohli leading from the front. अब देखिए 113 बनाए, not out आए, 72 बॉल्स का सामना किया, अमेजिंग स्ट्राइक रेट 156.94 का, और उसके बाद चौके छक्कों की तो बारिश की अंकिता।
यार ये खिलाड़ी ना हर बार जब मैदान पर आता है तो कुछ आस लेकर आता है फैंस के लिए और हर बार इन्होंने अपने आप को पूरी करता है।
और पूरी करता है फैंस की आस।
मतलब हर एक शॉट्स कितनी बखूबी से इन्होंने खेला है। पुल शॉट आपने देखा होगा, वो गजब की वो उनकी जो वो जब शॉट को लिफ्ट करते हैं ना वो कमाल का रहता है उनका नॉक।
बिल्कुल
तो विराट कोहली तो यार हर बार जब वो क्रीज पर भी आते हैं ना तो वो अलग ही एटीट्यूड के साथ आते हैं और ये दिखाते हैं कि भैया ये बंदा जो है ना वो कमाल करके जाएगा।
बिल्कुल।
और विराट के ही इर्द गिर्द पूरी टीम रहती है, लेकिन विराट का साथ देने वाला कोई बल्लेबाज नजर नहीं आता। गेंदबाजी भी उतनी ही खराब है। मोहम्मद सिराज जो है वो अभी तक तो बिल्कुल ही सही साबित नहीं हुए। एक विकेट आज उनके खाते पर जरूर आया, लेकिन एक सीनियर प्लेयर के तौर पर आप टीम इंडिया के लिए इतने वक्त से खेल रहे हैं तो आपके ऊपर वो दारोमदार होता है मोनू।
बिल्कुल ठीक है आपने। सिराज कब पावर प्ले में विकेट्स लेंगे? जब तक आप पावर प्ले में विकेट्स नहीं लेंगे टीम स्ट्रगल करेगी। आज भी आपने देखिए कि तकरीबन छह ओवर में 54 समथिंग कुछ हो गया था और कोई भी आउट भी नहीं हुआ था, तो विकेट्स निकाल, एक जायसवाल का विकेट अगर छोड़ दे, apart from that I think सब बैट्समैनों ने बहती गंगा में हाथ धोए हैं।
हम्म।